Hello, assalamu alaikum everyone and a very warm welcome to the all beautiful family of Sarah ky sung sung. जी हाँ जी, उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग एकदम फर्स्ट क्लास फिट और लशपश होंगे। यस तो व्यूवर्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बनाने जा रहे हैं गर्मियों को हराने का सबसे बेहतरीन और बेस्ट ड्रिंक, और ये है watermelon juice. इसे आप कह सकते हैं watermelon slush और watermelon cooler भी। जी हाँ जी, तो देखते रहिए हमारी झटपट सी रेसिपी को। आर्ट हो या क्राफ्ट हो, कुकिंग हो या बेकिंग हो, फेशियल हो या रिव्यू हो, रहिए Sarah ky sung sung. जी तो व्यूवर्स, चले चलते हैं और झटपट से बनाते हैं इस watermelon juice को। इसको बनाने के लिए सबसे पहले चीज़ हमें चाहिए वो है watermelon. आपने उसको क्यूब्स में कट करना है और जितनी मुमकिन हो इसकी सीड्स और बीज को निकालने की कोशिश करनी है। इसके बाद फिर हम इसको डालेंगे ब्लेंडर में। ब्लेंडर में डालने के बाद हम लोगों ने इसमें डालना है एक लेमन जूस का एक्सट्रैक्ट या एक पूरा लेमन का जूस। इससे ये होगा कि आपकी बॉडी बहुत रिफ्रेश रहेगी और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो यहाँ पे हम ऐड करेंगे एक नींबू का जूस और इसके बाद हम लोग इसमें डालने लगे हैं चार चम्मच चीनी के। चीनी को डालने के बाद हम लोग इसमें ऐड करेंगे half teaspoon black salt. आप लोग चाहे तो वन टीस्पून भी कर सकते हैं, लेकिन हाफ टी स्पून होता है बेस्ट है, क्योंकि यानी कि हल्का सा ही एक तीखा सा टेस्ट आए तो ज़्यादा बेहतर रहता है। फिर हम इसको करने लगे हैं ब्लेंड। ब्लेंड में हमने इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं किया। आपने सिर्फ तरबूज, चीनी, नींबू और ब्लैक सॉल्ट के साथ इसको ब्लेंड करना है। यस, तो यहाँ पे हमारी हो रही है ब्लेंडिंग। अब हम इसे प्रेजेंट करते हैं। गर्मियों का सबसे बेहतरीन और सबसे बेस्ट जूस जो आपकी बॉडी के लिए भी बहुत बेस्ट है। Watermelon में फाइबर्स की अमाउंट बहुत ज़्यादा होती है, इस वजह से watermelon को गर्मियों में यूज़ करना और स्पेशली इस मौसम में जब यानी कि कोरोना बिल्कुल पीक पे चल रहा है, ये आपके लिए बहुत बेस्ट है कि आप जितना ज़्यादा हो watermelon को यूज़ करें। तो ये जूस जो है इसको यूज़ करने का एक और बेहतरीन वे है। इसको आप पिएँ, अपने आप को मजबूत रखें, फिट रखें और हेल्दी रहें। रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ सब्सक्राइब कीजिएगा Sarah ky sung sung को, इसलिए कि ये आप लोगों की मोहब्बतें होती जो हमें अच्छा काम करने पर मजबूर करती हैं। जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, फिट रहें। अल्लाह हाफिज़।